तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप में OTP जो नहीं भीजा जा रहा है उस प्राइब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं तो यह जनरली ऐसा प्राब्लम तभी आता है जब आप अपने अकाउंट को अच्छी तरह किसे लॉग इन नहीं किये हैं स्टेप बाइस्टेप अगर आप यह नहीं करना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो देख सकते हैं वहां से आप सिख सकते कि इस तरह से अच्छी तरह से लॉग इन किया जाए फिलाल अभी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर आपके मुबाइल में OTP नहीं आ रहा है तो उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं तो यह टाइम ले रहा है तो कुछ तरह के लिए हम पौस कर लेते हैं वीडियो को तो इस तरह से कुछ इंटरफेस नजर आएगा ऐप आप अपन होने के बाद तो यहाँ पर आपको सब-सदे पहले अपना मॉबाइल नंबर इंटर कर लेना है तो मोबाईल नमबर इंटर कर लेता हूँ रूपाइल नमबर इंटर कर लेता हूँ और यह 29 seconds, sorry, 30 seconds का यह हमें time देगा और देखते हैं यह आया कि नहीं, यह जो अभी message आया हुआ, यह 14 मिनट पहले का कोई दूसरा message है, वो message नहीं है, तो इसको मैं हटाज लेता हूँ और जब message आयेगा तो OTP यहाँ पर fill up हो जाएगा खुद बखुद, ठीक है, और आप देख सकते हैं, आयेगा ही नहीं, क्योंकि similar condition मैं बहुत बार face कर चुका हूँ, और सिर्फ मैं ही नहीं, आप में से भी बहुत सारे लोग face करते होंगे, बट आज किस वीडिम में आप कदा से आप इसे fix कर सकते हैं, देखे, 30 सेगंड खतम हो गया और अभी तक OTP नहीं आया है, जैसे कि आप देख सकते हैं, control panel मैंने को इसकर दिखा दिखा दिया है, नहीं आया है, तो आपको क्या करना है, simple सा दिखाना है, आपको यहां से बाहर आना है, बाहर आने के बाज, आप आपको क्या कर दिखा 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 दिख कि यहां लॉग इन पर क्लिक कर लेता हूं और सेंट लॉग इन विद ओटीपी पर क्लिक कर लूँगा ठीक है दूरियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा मैं इसको कुछ देर के लिए पॉस कर लेता हूं दोस्तों हमारा यह आप देख सकते हैं हमारा हो चुका है लॉग इन हो चुका है और यह मैसेज भी अभी आया है आप देख सकते हैं है ना सो मैं आपको यहां भी दिखा देता हूं यह मैसेज अभी अभी आया है just now देख सकते हैं जाद देर भी नहीं हुआ है और इससे हमारा लॉग इन भी हो गया तो इस तरह से आप लॉग इन कर सकते हैं दोस्तों उमीद करता हूं जोस्तों यह वी वीडियो के लिए चानल को सब्सक्राइब कर लिए